नमस्कार, आज की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के कई सहयोगियों, शार्प शूटर्स और हवाला ऑपरेटरों पर एनआईए की टीम मुंबई और महाराष्ट्र में 20 ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। तो निर्दलीय सांसद नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा आज दिल्ली में गृह मंत्रालय के अधिकारियों को उनके खिलाफ देशद्रोह के आरोप व बीएमसी कार्रवाई के जरिए प्रतिशोध की राजनीति और हिरासत में दुर्व्यवहार के बारे में सूचित करेंगे। वहीं राणा दंपति के खिलाफ बीएमसी ने अपनी जांच शुरू कर दी है। बीएमसी को इस बात का शक है कि उनके मुंबई स्थित घर में अवैध निर्माण किया गया है। इसी बीच मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के निर्देश पर बीएमसी ने सभी के लिए पानी पॉलिसी तैयार की है, जिसका शुभारंभ सीएम ने गोरेगांव में आयोजित कार्यक्रम में किया। इसके अलावा परेशान करने वाली खबर ये है कि कुछ दिनों से प्रदेश में रोजाना 200 से अधिक कोरोना के नए केस मिल रहे हैं, जिनमें 60% से अधिक मामले मुंबई के हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
एनआईए की टीम मुंबई और महाराष्ट्र में 20 ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। जानकारी के मुताबिक ये छापेमारी अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के कई सहयोगियों के शार्प शूटर्स और हवाला ऑपरेटरों पर की जा रही है। ये छापेमारी मुंबई के नागपाड़ा, गोरेगांव, बोरीवली, सांताक्रूज, मुंब्रा और भिंडी बाजार जैसे इलाकों में शुरू है। कई हवाला ऑपरेटर, ड्रग तस्कर समेत कई ऐसे लोगों पर यह छापेमारी की जा रही है जिनके डी गैंग से काफी करीबी संबंध है। बता दें कि फरवरी महीने में इस संबंध में एक मामला दर्ज किया गया था। एनआईए की छापेमारी फिलहाल उसी संबंध में बताई जा रही है। जांच एजेंसी ने कहा कि कई हवाला ऑपरेटर और ड्रग पेडलर दाऊद से जुड़े थे और एनआईए ने इस संबंध में फरवरी में एक्शन लिया था। एनआईए ने भारत में अशांति पैदा करने के उद्देश्य से आतंकवादी गतिविधियों, संगठित अपराध और कृत्यों में डी कंपनी के शीर्ष नेतृत्व और संचालकों की संलिप्तता से संबंधित मामला दर्ज किया था। इनके खिलाफ गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई है। एनआईए अंडरवर्ल्ड नेटवर्क के सदस्यों द्वारा किए गए आपराधिक और आतंकवादी कृत्यों के पूरे प्रकरण की निगरानी और जांच कर रही है। ये वही मामला है जिसमें एनआईए के मामले के आधार पर महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था। निर्दलीय सांसद नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा आज दिल्ली का दौरा करेंगे। यहां वे गृह मंत्रालय के अधिकारियों को उनके खिलाफ देशद्रोह के आरोप, बीएमसी कार्रवाई के जरिए प्रतिशोध की राजनीति और हिरासत में दुर्व्यवहार के बारे में सूचित करेंगे।
वहीं नागरिक निकाय के अधिकारी तलाशी के लिए राणा के आवास का दौरा कर सकते हैं। वहीं महाराष्ट्र सरकार नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा की जमानत को आज चुनौती दे सकती है। विशेष लोक अभियोजक प्रदीप घरत ने कहा कि मैंने नवनीत राणा और रवि राणा की कुछ क्लिप भेजी है। उन क्लिप को ध्यान से देखने के बाद मेरा मानना है कि उनकी बातचीत उन्हें दिए गए जमानत आदेश में रखी गई शर्तों का उल्लंघन है। इसीलिए मैं कर्तव्यबद्ध हूँ कि इसे अदालत के सामने लाऊं। मैं इसे कल अदालत के सामने रखूंगा। मैं अदालत से उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने और उन्हें हिरासत में लेने की अपील करूंगा। बता दें कि नवनीत राणा ने कल महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को उनके खिलाफ चुनाव लड़ने की चुनौती दी थी। हनुमान चालीसा पाठ विवाद को लेकर पिछले महीने मुंबई पुलिस द्वारा गिरफ्तार की गई नवनीत राणा को हाल ही में जमानत मिली है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि मुंबई के लोग और भगवान राम नगर निकाय चुनाव में शिवसेना को सबक सिखाएंगे। नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा को मुंबई पुलिस ने 23 अप्रैल को गिरफ्तार कर लिया था। सांसद नवनीत राणा और उनके पति रवि राणा की मुश्किलें बीते कई दिनों से कम होने का नाम नहीं ले रही है। हनुमान चालीसा मामले में जेल से रिहा होने के बाद अब राणा दंपति के खिलाफ बीएमसी ने अपनी जांच शुरू की है। बीएमसी को इस बात का शक है कि उनके मुंबई स्थित घर में अवैध निर्माण किया गया है। इस बाबत बीएमसी ने उन्हें नोटिस भी भेजा था। कुछ दिन पहले बीएमसी के अधिकारी उनके घर की जांच के लिए भी गए थे। हालांकि तब राणा दंपति के घर पर कोई मौजूद नहीं था। आज फिर से बीएमसी की टीम राणा दंपति के घर में हुए अवैध निर्माण कार्य की जांच पड़ताल के लिए पहुंची। बता दें कि मुंबई के खार इलाके में राणा दंपति का फ्लैट है, जिसमें बीएमसी ने अवैध निर्माण करवाए जाने का शक जताया है। इस प्रकरण में 4 मई को बीएमसी के अधिकारी नवनीत राणा के घर गए थे। घर की जांच पड़ताल के बाद उन्होंने नोटिस भी दिया था। मुंबई म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एक्ट 1888 के सेक्शन 488 के तहत ये नोटिस दिया गया है। इसमें कहा गया है कि राणा दंपति के घर में अवैध निर्माण किए गए हैं, जिसकी जांच करने के संबंध में मुंबई महानगर पालिका ने घर के दरवाजे पर नोटिस लगाई है। इस बीच खबर है कि अपने खिलाफ हुई पुलिस व बीएमसी की कार्रवाई के खिलाफ राणा दंपति दिल्ली में जाकर बीजेपी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत अन्य आला नेताओं से मुलाकात करेंगे। मुंबई में प्रत्येक नागरिक को पानी मिलने की मूलभूत अधिकार को बीएमसी प्रत्यक्ष रूप से लागू कर रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के निर्देश पर बीएमसी ने सभी के लिए पानी पॉलिसी तैयार की है, जिसका शुभारंभ सीएम ने गोरेगांव में आयोजित कार्यक्रम में किया। इस नई नीति से सरकारी और निजी भूखंडों पर बसे झोपड़पट्टी वासियों और अन्य अवैध निर्माणों में रह रहे लोगों को पानी कनेक्शन मिलने का रास्ता साफ हो गया है। सभी के लिए पानी नीति लागू करने वाली देश की पहली मनपा बीएमसी बन गई है। बीएमसी ने अवैध स्लम बस्तियों, गांवों, कोलीवाड़ा आदि के बहिष्कृत निवासियों को जलापूर्ति स्वीकृत करने के लिए एक व्यापक नीति तैयार की है। ये नीति सभी के लिए पानी देने की है। पानी देने के संबंधी पिछले नीति को रद्द कर दिया गया है। बीएमसी के अनुसार जहां पानी का कनेक्शन नहीं है वहां नया कनेक्शन दिया जाए, लेकिन ये कनेक्शन कम से कम 5 या 15 लोगों के समूह में होगा।
आवेदक को निवास के प्रमाण के रूप में महानगर gas card, Aadhaar card, voter ID card, passport, driving licence, collectorate द्वारा जारी ration card, bank passbook, photo pass आदि दस्तावेज में से कोई एक दस्तावेज जमा करना होगा। आवेदक को प्रामाणिक पहचान पत्र देना जरूरी है। इसके तहत आवेदक के पास आधार कार्ड, चुनाव पहचान पत्र, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, फोटो लगा बैंक पासबुक, फोटो लगा post office passbook, PAN card जैसे दस्तावेज में से कोई भी एक रहना जरूरी है। इनमें से कोई एक पहचान पत्र आवेदन के साथ जमा करना होगा। देश के अन्य राज्यों की तरह महाराष्ट्र में भी कोरोना के नए मरीजों की संख्या बढ़ रही है। कुछ दिनों से राज्य में रोजाना 200 से अधिक नए केस मिल रहे हैं, जिसमें 60 फीसदी से अधिक मामले मुंबई के हैं। हालांकि बीएमसी ने मुंबईकरों को निश्चिंत रहने के लिए कहा है। मुंबई में कोविड नियंत्रण एक्शन के लिए बीएमसी को केंद्र सरकार और कोविड टास्क फोर्स की नई गाइडलाइन का इंतजार है। मुंबई में कोरोना के नए मरीजों का पॉजिटिविटी रेट अब एक फीसदी के ऊपर हो गया है। हालांकि बीएमसी इसकी रोकथाम को लेकर अपने स्तर पर सक्रिय है, लेकिन आगे के एक्शन के लिए केंद्र सरकार और कोविड टास्क फोर्स से नए सुझाव का इंतजार किया जा रहा है। फिलहाल मुंबई में कोरोना की टेस्टिंग सिर्फ दो सौ छियासठ केंद्रों और अस्पताल में हो रही है। तीसरी लहर के समय केंद्र सरकार ने बिना लक्षण वाले मरीजों की टेस्टिंग पर रोक लगा दी थी। टेस्टिंग को लेकर फिलहाल कोई नई गाइडलाइंस नहीं आई है, इसलिए यहाँ टेस्टिंग को सीमित ही रखा गया है। लंबी दूरी की ट्रेनों से अन्य राज्यों से मुंबई आने वाले की भी स्टेशनों पर स्क्रीनिंग की जा रही है। फिलहाल यहाँ मास्क भी अनिवार्य नहीं है, जबकि कुछ राज्यों ने बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए मास्क अनिवार्य कर दिया है।
बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करने के बाद साइक्लोन आसानी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। ओडिशा, बंगाल और आंध्र प्रदेश में तूफानी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तो दिल्ली के शाहीन बाग में आज फिर हल्ला हंगामा हुआ। अतिक्रमण विरोधी अभियान के तहत जैसे ही कार्रवाई के लिए बुलडोजर पहुंचा, लोग उसके सामने लेटने लगे। वहीं देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी पसंद किया जा रहा है। कार्यक्रम के दौरान एक अधिकारी को उन्होंने अपनी सीट से उठकर खुद पानी का बोतल थमाया। इस बीच अहमदाबाद के छात्रों के अभिभावकों ने एक सिग्नेचर कैंपेन शुरू किया है, जिसमें मांग की है कि उनके बच्चों को देश के मेडिकल कॉलेजों में दाखिला दिया जाए। तो उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रविंद्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले और महाराणा प्रताप को श्रद्धांजलि दी। तीनों महापुरुषों को आज पूरा देश याद कर रहा है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करने के बाद साइक्लोन ने आसानी से अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। भारतीय मौसम विभाग ने ओडिशा, बंगाल और आंध्र प्रदेश में तूफानी बारिश का अलर्ट जारी किया है। कल ओडिशा के तटीय इलाकों में भारी बारिश के आसार है। हालांकि अगले 48 घंटों में यह चक्रवात कमजोर हो जाएगा। साइक्लोन का असर सबसे अधिक निकोबार से लगभग 610 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में, पोर्ट ब्लेयर से 500 किलोमीटर पश्चिम में, विशाखापट्टनम से 810 किलोमीटर दक्षिण पूर्व और पुरी से 880 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पूर्व में देखने को मिलेगा।
बंगाल की खाड़ी में सक्रिय इस तूफान का असर दिखना शुरू हो गया है। बिहार के कई जिलों में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। तूफान की वजह से 12 मई को बिहार के पूर्वी पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, बांका, किशनगंज, भागलपुर सहित 15 जिलों में हल्की बारिश के आसार है। इस दौरान 13 से 17 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। चक्रवात अभी पुरी के दक्षिण दक्षिण पूर्व की दिशा में लगभग 680 किलोमीटर और विशाखापट्टनम से 580 किलोमीटर दूर है। अगले 48 घंटों में यह कमजोर हो जाएगा। 10 मई तक उत्तर पश्चिम दिशा में उत्तर आंध्र और ओडिशा तट के उत्तर पश्चिम से सटे पश्चिम मध्य में आगे बढ़ना जारी रखेगा। ओडिशा के कुछ तटीय जिलों में 10 मई से इसके प्रभाव में भारी बारिश हो सकती है। कोलकाता, हुगली और पश्चिम मिदनापुर जिले में आंधी तूफान के साथ हल्की बारिश की संभावना है। दिल्ली में करीब दो साल पहले नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन से देश भर में सुर्खियों में आया शाहीन बाग आज फिर हल्ला हंगामे के दौर में है। वजह यह आज से अतिक्रमण विरोधी अभियान चलाया जाना है। इसके लिए एमसीडी के बुलडोजर जैसे ही शाहीन बाग पहुंचे, हंगामा शुरू हो गया। कार्रवाई के विरोध में लोग बुलडोजरों के सामने लेट गए। कुछ महिलाएं बुलडोजर पर चढ़ गई। वहीं कुछ जगहों पर लोग सड़कों पर ही धरने पर बैठ गए। हंगामा बढ़ते देख पुलिस ने लोगों को वहां से हटाया। कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। इसके बावजूद कार्रवाई का विरोध जारी है। इधर सुप्रीम कोर्ट में भी आज शाहीन बाग में अतिक्रमण विरोधी मुहिम के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई हो सकती है। दिल्ली पुलिस से फोर्स मिलने के बाद दक्षिण दिल्ली एमसीडी ने अगले पाँच दिनों तक अतिक्रमण हटाने का अभियान चलाने की तैयारी पूरी कर ली है। इसके मुताबिक आज यानी 9 मई को दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में अतिक्रमण और अवैध निर्माण के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले जहांगीरपुरी में हनुमान जयंती के दिन हुई हिंसा के बाद वहां भी बुलडोजर से अतिक्रमण हटाया गया था। हालांकि तब कार्रवाई बहुत ज़्यादा लंबी नहीं चल सकी थी, क्योंकि इस पर सुप्रीम कोर्ट का निर्देश आ गया था। कोर्ट ने फिलहाल जहांगीरपुरी में अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई पर स्टे लगाया है। देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी पसंद किया जा रहा है। शनिवार को मुंबई में नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड की सिल्वर जुबली का कार्यक्रम था। एनएसडीएल की एमडी पद्मजा चुंदरू इस कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। अचानक वो संबोधन रोककर स्टाफ से पानी मांगती नजर आती है। उसके बाद माफी मांगकर फिर संबोधन शुरू कर देती है। तभी वित्त मंत्री अपनी सीट से उठती है और चुंदरू को पानी देती है, जिस पर चुंदरू उनको शुक्रिया कहकर फिर संबोधन शुरू कर देती है। वित्त मंत्री की इस विनम्रता को देखकर पूरा हॉल तालियों से गूंज उठता है। वित्त मंत्री के इस व्यवहार को सोशल मीडिया पर लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। दरअसल निर्मला सीतारमन स्टूडेंट्स के लिए एनएसडीएल इन्वेस्टर अवेयरनेस मार्केट का एकलव्य कार्यक्रम के शुभारंभ में पहुंची थी। उन्होंने हिंदी और अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में छात्रों के लिए एनएसडीएल की निवेशक जागरूकता कार्यक्रम मार्केट का एकलव्य का शुभारंभ किया। इसी दौरान यह वाकया हुआ, जिसे ऋषि बगरी ने अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया है, जिसे लोग खूब पसंद कर रहे हैं। इस कार्यक्रम में एनएसडीएल की एमडी पद्मजा चुंदरू एनएसडीएल की 25 साल की लंबी यात्रा के बारे में बता रही थी। कार्यक्रम के दौरान एक डाक टिकट और कवर भी लॉन्च किया गया।
अहमदाबाद के छात्रों के अभिभावकों ने एक सिग्नेचर कैंपेन शुरू किया है, जिसमें मांग की गई है कि उनके बच्चों को देश के मेडिकल कॉलेजों में दाखिला दिया जाए। बता दें कि इन अभिभावकों के बच्चे यूक्रेन में मेडिकल यूनिवर्सिटी में नामांकित है, लेकिन वे रूस यूक्रेन युद्ध के बाद घर लौट आए हैं। इंडो यूक्रेनी स्टूडेंट फ्रंट गुजरात चैप्टर के तहत एकत्रित हुए अभिभावकों ने राज्य सरकार से एक महीने के भीतर फैसला करने को कहा है, क्योंकि यूनिवर्सिटीज आने वाले सेमेस्टर के लिए पैसे की मांग कर रही है। कैंपेन में भाग लेने वाले राज्य भर के माता-पिता जनता का भी समर्थन मांग रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अभिभावकों का कहना है कि अगर सरकार एक महीने में समाधान नहीं लाती है तो हमें जुलाई में नए सेमेस्टर के लिए लाखों की फीस का भुगतान करना होगा, जिसके कोई मायने नहीं होंगे। जल्द ही फैसला लेना होगा। अगर सरकार ऐसा करने में विफल रही तो हम अपना पैसा खो देंगे और हमारे बच्चों का भविष्य दांव पर लग जाएगा। कई अभिभावकों ने कहा कि हमने सोचा था कि युद्ध जल्द ही समाप्त हो जाएगा और हम अपने बच्चों को वापस भेज सकते हैं, लेकिन स्थिति अच्छी नहीं है। कई विश्वविद्यालय तबाह हो गए हैं और जो बच्चे कुचे हैं वे बंद हो गए हैं। एक अनुमान के अनुसार पहले अंतिम वर्ष तक लगभग अठारह हजार ऐसे छात्र हैं जिनका भविष्य इस युद्ध के कारण दांव पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रविंद्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले और महाराणा प्रताप को श्रद्धांजलि दी। पीएम ने टैगोर को याद करते हुए कहा कि वो लाखों लोगों को विचार और कार्य के लिए प्रेरित करते हैं। मोदी ने स्वतंत्रता सेनानी गोपाल कृष्ण गोखले और बहादुर मेवाड़ राजा महाराणा प्रताप को उनकी जयंती पर भी श्रद्धांजलि दी। टैगोर को याद करते हुए मोदी ने कहा कि मैं गुरुदेव टैगोर को उनकी जयंती पर नमन करता हूँ। अपने विचारों और कार्यों से वे लाखों लोगों को प्रेरित करते रहते हैं। उन्होंने हमें अपने राष्ट्र संस्कृति पर गर्व करना सिखाया। उन्होंने शिक्षा और सामाजिक सशक्तिकरण पर जोर दिया। हम भारत के लिए उनके दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। एक कवि, नाटककार, संगीतकार, दार्शनिक और लघु कथा लेखक टैगोर को 1913 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। गोखले को श्रद्धांजलि देते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारे स्वतंत्रता संग्राम में उनका योगदान अविस्मरणीय है। लोकतांत्रिक सिद्धांतों और सामाजिक सशक्तिकरण के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता हमें प्रेरित करती रहती है। मोदी ने कहा कि महाराणा प्रताप वीरता के पर्याय है। उनके साहस और संघर्ष की कहानी हमेशा लोगों को प्रेरित करते रहेगी। पूरा देश आज रविंद्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले और महाराणा प्रताप को याद कर रहा है। अलग-अलग संगठन पहले ही अनेक कार्यक्रमों का ऐलान कर चुके हैं। सरकारी स्तर पर भी जोर शोर से तैयारी की गई है।
युद्ध में वीरता दिखाने वाले सैनिकों का यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की लगातार हौसला बढ़ा रहे हैं और समय-समय पर सम्मानित भी कर रहे हैं। इसी कड़ी में उन्होंने कल एक श्वान को सम्मानित किया। तो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की 38 साल की गर्लफ्रेंड अलीना कबाएवा फिर से गर्भवती है। वहीं जी सेवन देशों के नेताओं ने रूस से तेल के आयात को चरणबद्ध तरीके से रोकने का संकल्प लिया है।
साथ ही इन नेताओं ने जेलेंस्की को अपना खुला समर्थन दिया है। इसी बीच दुनिया के सबसे अमीर शख्स एलन मस्क ने अपने एक ट्वीट में रहस्यमय परिस्थितियों में मरने की बात कही है, जिससे लोग हैरान हैं। तो उधर श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे आज अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। छिहत्तर वर्षीय राजपक्षे को अपनी ही पार्टी के भीतर से इस्तीफा देने का भारी दबाव है। दुनिया भर से जुड़ी इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध जारी है। यूक्रेन के सैनिक लगातार रूसी सेना को पीछे धकेलने में लगे हैं। इस युद्ध में वीरता दिखाने वाले सैनिकों को यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की लगातार हौसला बढ़ा रहे हैं और समय-समय पर सम्मानित भी कर रहे हैं। इसी कड़ी में जेलेंस्की ने कल एक श्वान को सम्मानित किया है। उसे रूसी बमों को खोजने के लिए यह सम्मान मिला है। यूक्रेन के पूर्वोत्तर शहर चेर्निहाइव में रूसी माइन और बमों को सूंघ कर पेट्रन ने पता लगाया है। जेलेंस्की ने कहा कि इस अब तक 200 से ज़्यादा विस्फोटक मिल चुके हैं। बमों को खोजना उसे उसके मालिक सिविल प्रोटेक्शन सर्विस में काम करने वाले माइखाइलो इलिव ने सिखाया था। हालांकि पेट्रन की उपलब्धि को कई विशेषज्ञ यूक्रेन की रणनीति मानते हैं, क्योंकि इससे जुड़ी कई वीडियो और फोटो सोशल मीडिया पर डाले गए हैं। बहरहाल यूक्रेन में लोग पेट्रन को बेहद पसंद कर रहे हैं। जेलेंस्की ने राजधानी कीव में उसे सम्मानित करते हुए कहा कि ये बच्चों को प्रिय है और वह लगातार उसे माइन से बचाकर निकाल रहा है। रूसी माइन के खतरों के बारे में चेर्निहाइव और अन्य क्षेत्रों में अधिकारी लोगों में सूचना बढ़ा रहे हैं। सैनिक सम्मान पाने के साथ ही पेट्रन कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो से भी मिला। जस्टिन ट्रूडो यूक्रेन में एक अघोषित यात्रा पर आए थे। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की 38 साल की गर्लफ्रेंड अलीना कबाएवा फिर से गर्भवती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस जानकारी के सामने आने के बाद पुतिन हैरान है। पुतिन इस साल अक्टूबर में 70 साल के होने जा रहे हैं और पूर्व ओलंपिक जिम्नास्ट अलीना से उनके दो बच्चे पहले से ही है। पुतिन अब और बच्चे नहीं चाहते थे और यही वजह है कि इस खबर के आने के बाद वह हैरान है। सूत्रों के मुताबिक पुतिन को जब अलीना के गर्भवती होने की सूचना दी गई तब वह लाल चौक पर रूस के विक्ट्री डे परेड की तैयारी कर रहे थे। पुतिन अपनी पत्नी से तलाक ले चुके हैं, फिर भी पुतिन ने अभी तक यह नहीं माना है कि इस अलीना के साथ उनका कोई रिश्ता है। अलीना रूस में एक मीडिया ग्रुप की बॉस है और इससे पहले कहा जा रहा था कि वह स्विट्जरलैंड में रह रही है। एक स्थानीय अखबारों ने खुलासा किया था कि अलीना को साल 2015 में स्विट्जरलैंड में और साल 2019 में मास्को में दो बेटे हुए थे। यूक्रेन की जंग के बीच अब अलीना पर भी यूरोपीय देशों के प्रतिबंध का खतरा मंडरा रहा है। जिम्नास्ट के खेल से रिटायर होने के बाद अलीना राजनीति में शामिल हो गई। यही नहीं, अलीना पुतिन की यूनाइटेड रसिया पार्टी से सांसद भी बनी। अलीना ने सिंगर बनने की भी काफ़ी कोशिश की थी, लेकिन सफल न हो सकी।
यूक्रेन युद्ध खत्म न करने से नाराज अमेरिका, जर्मनी समेत कई देश रूस पर प्रतिबंध लगा चुके हैं। इस बीच विकसित अर्थव्यवस्थाओं वाले जी सेवन देशों के नेताओं ने रूस से तेल के आयात को चरणबद्ध तरीके से रोकने का कल्प संकल्प लिया। समूह के नेताओं ने यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की से भी बात की और उन्हें अपना समर्थन दिया। नाजी जर्मनी के 1945 में आत्मसमर्पण के उपलक्ष्य में मनाए जाने वाले यूरोप विजय दिवस पर पश्चिमी देशों ने एकजुटता का प्रदर्शन किया। जी सेवन में America, Britain, Canada, Germany, France, Italy और जापान शामिल है। जी सेवन ने एक बयान में कहा कि रूस के तेल की आपूर्ति को रोकने से राष्ट्रपति पुतिन के मुख्य औजार को तगड़ा झटका लगेगा और युद्ध लड़ने के लिए धन खत्म हो जाएगा। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की जी सेवन नेताओं और जेलेंस्की के साथ बैठक करीब एक घंटे तक चली। अमेरिका ने यूक्रेन पर आक्रमण के लिए रूस के खिलाफ नए प्रतिबंधों की भी घोषणा की। नई पाबंदियों के तहत रूस के तीन सबसे बड़े टेलीविजन स्टेशन से पश्चिमी देशों के विज्ञापनों को रोकना, अमेरिकी लेखा और परामर्श फर्म को किसी भी रूसी को सेवाएं प्रदान करने से प्रतिबंधित करना और रूस के औद्योगिक क्षेत्र पर अतिरिक्त प्रतिबंध लगाना शामिल है। व्हाइट हाउस से 9 मई के विजय दिवस से पहले नए प्रतिबंधों की घोषणा की, जब रूस 1945 में नाजी जर्मनी की हार का जश्न विशाल सैन्य परेड के साथ मनाता है। हाल ही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर खरीदने वाले दुनिया के सबसे अमीर शख्स एलन ने अपने एक ट्वीट में रहस्यमय परिस्थितियों में मरने की बात कही। अपने विवादास्पद और कभी-कभी चौंकाने वाले ट्वीट्स के लिए पहचाने जाने वाले एलन मस्क हमेशा इंटरनेट पर चर्चा का विषय बने रहते हैं, लेकिन यह पहली बार है जब उन्होंने अपनी मौत से जुड़ी कोई बात कही है। एलन मस्क का यह ट्वीट ऐसे समय में आया है जब उन्होंने खुद एक रूसी अधिकारी का कथित बयान शेयर किया था, जिसमें एलन मस्क को धमकियां दी गई है। मस्क ने रूसी स्पेस एजेंसी रोकोस्मोस के निदेशक दिमित्री ओलेगोविच रोगोजिन का रूसी मीडिया को दिया गया बयान शेयर किया था। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के करीबी सहयोगी रोकोस्मोस के प्रमुख ने नए ट्विटर मालिक पर निशाना साधा और मस्क को यूक्रेनी सैनिकों को सैन्य संचार उपकरण उपलब्ध कराने के लिए धमकी दी। मस्क द्वारा शेयर किए गए ट्वीट के मुताबिक रोगोजिन ने कहा कि 36वीं यूक्रेनी मरीन ब्रिगेड के पकड़े गए chief of staff colonel Dmitry Kormankov की गवाही से यह पाया गया कि मस्क का सैटेलाइट ग्रुप मारियोपोल में यूक्रेनी सैनिकों को इंटरनेट कनेक्शन प्रदान कर रहा था। हमारी जानकारी के अनुसार स्टारलिंक उपकरण की डिलीवरी पेंटागन द्वारा की गई थी। इसके लिए आपको एक एडल्ट की तरह जवाबदेह ठहराया जाएगा। देश में बड़े पैमाने पर चल रही आर्थिक उथल-पुथल के बीच श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे आज अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। छिहत्तर वर्षीय राजपक्षे को अपनी ही पार्टी के भीतर से इस्तीफा देने का भारी दबाव है। महिंदा के छोटे भाई राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे उनका इस्तीफा चाहते थे, लेकिन उन्होंने सीधे तौर पर अपनी इच्छा कभी व्यक्त नहीं की थी। सूत्रों ने कहा कि राष्ट्रपति चाहते थे कि वो इस्तीफा दे, जिससे एक व्यापक राष्ट्रीय एकता की सरकार बन सके और वर्तमान आर्थिक संकट से निपटने में कुछ मदद मिल सके। वहीं सत्तारूढ़ गठबंधन के असंतुष्ट नेता दयासिरी जयशेखर ने कहा कि वह सीधे इस्तीफे की पेशकश नहीं कर सकते हैं। मुझे लगता है कि वह कहेंगे कि वर्तमान संकट के लिए मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, इसलिए मेरे इस्तीफा देने का कोई कारण नहीं है। उधर बढ़ते दबाव के बावजूद छिहत्तर वर्षीय प्रधानमंत्री महिंदा ने पद छोड़ने से इनकार कर दिया है। इस कारण राजपक्षे कबीले के ताकतवर नेता महिंदा राजपक्षे को अनुराधापुर में सार्वजनिक क्रोध का सामना भी करना पड़ा। ईंधन, रसोई गैस और बिजली कटौती को समाप्त करने की मांग को लेकर सड़कों पर उतरी गुस्साई जनता ने उनके सामने विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी चाहते हैं कि पूरा राजपक्षे परिवार राजनीति छोड़ दे। बता दें कि शक्तिशाली बौद्ध पादरियों ने भी अंतरिम सरकार का मार्ग प्रशस्त करने के लिए प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल के ऊपर इस्तीफे का दबाव डाला है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।